Hello friends, welcome to my YouTube channel A one study area. तो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे जीके जीएस के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी हेल्पफुल होगा। अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, जेट जैसे बड़े हवाई जहाज वायुमंडल के निम्नलिखित भागों में से है किस एक में प्रायः उड़ते हैं? ऑप्शन ए है ट्रोपोस्फियर, ऑप्शन बी है स्ट्रेटोस्फियर, ऑप्शन सी है आइनोस्फीयर, ऑप्शन डी है एक एकोसोफियर। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी कि क्षोभ मंडल। ठीक है, इसमें सारी जितना ही भी मौसम घटनाएं होते हैं जैसे आंधी, वर्षा, बिजली चमकना, बादल गरजना, ये सब जो है ये इसी मंडल में होता है। ठीक है, चलिए उसके बाद उसके बाद देखेंगे यानी कि समताप मंडल। समताप मंडल में जो है वायुयान, ठीक है, वायुयान जो है उड़ाने के लिए यह मंडल आदर्श माना जाता है। चलिए अब देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब आर्थिक विकास होता है तो राष्ट्रीय आय में तृतीय श्रेणी क्षेत्र का योगदान ऑप्शन ए बढ़ता है, ऑप्शन बी घटता है, ऑप्शन सी अस्थायी रहता है, ऑप्शन डी सर्वप्रथम बढ़ता है फिर गिरता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा आपका option number A. Option number A हो जाएगा, यानी कि बढ़ता है। तो सेकेंड क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा यानी कि ऑप्शन नंबर ए बढ़ता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टेलीविज़न संकेत सामान्यतः एक दूसरी एक दूरी के आगे प्राप्त नहीं होते हैं। ऑप्शन ए संकेत कमज़ोर होते हैं, ऑप्शन बी एंटीना कमज़ोर होता है, ऑप्शन सी संकेत वायु द्वारा सोख लिए जाते हैं, ऑप्शन डी पृथ्वी की वक्रता उत्तरदायी होती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा आपका option number D. Option number D हो जाएगा, यानी कि पृथ्वी की वक्रता उत्तरदायी होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल में निम्नलिखित में से किस गैस के रिसाव से मृत्यु का तांडव हुआ था? ऑप्शन ए है carbon dioxide, option B methyl isocyanide, option C ammonia, option D carbon monoxide. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा आपका option number B, option number B हो जाएगा, यानी कि मिसाइल आइसोसाइनाइड। भोपाल में तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को, ठीक है, तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को जो है वो मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस जो है वो रिसाव के कारण सैकड़ों लोगों की जान चली गई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दो रुपया के नोट निम्न में से किसके द्वारा जारी किए जाते हैं? ऑप्शन ए वित्त मंत्रालय, ऑप्शन बी भारतीय स्टेट बैंक, ऑप्शन सी भारतीय रिजर्व बैंक, ऑप्शन डी राष्ट्रपति। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका option number C, option number C हो जाएगा भारतीय रिजर्व बैंक। यानी एक रुपया के नोट और सभी सिक्के जो है वो वित्त मंत्रालय द्वारा जारी किए जाते हैं, जबकि इससे ऊपर ऊपर के जो नोट होते हैं वो आरबीआई द्वारा जारी किए जाते हैं, लेकिन सभी नोट तथा सिक्के का नियंत्रण जो है सिर्फ आरबीआई के पास होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Indian Institute of Sugar Technology कहाँ स्थित है? Option A Chennai, option B Kanpur, option C Vaishali, option D Durgapur. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी कानपुर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्याज का खाने योग्य भाग क्या है? ऑप्शन ए रूपांतरित जड़, ऑप्शन बी रूपांतरित तना, ऑप्शन सी पत्ती, ऑप्शन डी जड़। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी रूपांतरित तना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सितारा देवी निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? Option A Kathak, option B Kathakali, option C Manipuri, option D Odissi. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी कथकली, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तेल और प्राकृतिक गैस आयोग ओएनजीसी का मुख्यालय कहाँ अवस्थित है? Option A Hyderabad, option B Assam, option C Dehradun, option D Mathura. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी देहरादून, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
मकराना किस वस्तु के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन ए ग्रेनाइट के लिए, ऑप्शन बी परतदार चट्टानों के लिए, ऑप्शन सी संगमरमर के लिए, ऑप्शन डी लाहौर के लिए। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी संगमरमर के लिए। मकराना जो है वो राजस्थान में स्थित है और यह संगमरमर के लिए प्रसिद्ध है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कर केंद्रीय सरकार एकत्रित करती है? ऑप्शन ए भू राजस्व, ऑप्शन बी मनोरंजन कर, ऑप्शन सी बिक्री कर, ऑप्शन डी सीमा कर। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका option number D, option number D हो जाएगा, यानी कि सीमा कर। केंद्र सरकार द्वारा आयोजित कर जो है आय कर, निगम कर, संपत्ति कर, सीमा कर, उत्तराधिकारी, ये सब कर जो है वो इत्यादि है। उसके बाद राज्य सरकार द्वारा जो कर है वो भू राजस्व कर है, कृषि आय कर है, बिक्री कर, मनोरंजन कर, उसके बाद स्टाम्प शुल्क, सड़क कर, ये सब राज्य सरकार द्वारा कर है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। बाउल गायकों के साथ कौन सा भारतीय प्रदेश संबंध है? Option A Goa, option B Kashmir, option C Paschim Bengal, option D Meghalaya. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा आपका option number C, option number C हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा आंध्र प्रदेश का एक शास्त्रीय नृत्य है? Option A Kathakali, option B Bharatanatyam, option C Odissi, option D Kuchipudi. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी कुचिपुड़ी, जो है आपका आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। ठीक है, उसके बाद कथकली जो है वो आपका केरल का है, भारतनाट्यम वो तमिलनाडु का है, ओडिसी ओडिशा का है। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विद्युत ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रक क्या है? ऑप्शन ए वाट प्रति घंटा, option B ohm, option C kilowatt घंटा, ऑप्शन डी कूलम। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी किलोवाट घंटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से किस कार्य के लिए सेंटर गेज का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए सही सेंटर हाइट पर लेंथ टेल को सेट करने के लिए, ऑप्शन बी थ्रेड की पिच चेक करने के लिए, ऑप्शन सी थ्रेड की फिट चेक करने के लिए, ऑप्शन डी थ्रेड की प्रोफाइल चेक करने के लिए। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका option number A, option number A हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओ किस रूप में जाना जाता है? ऑक्सीजन, ओजोन, ऑक्साइड या मीथेन। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, ऑक्सीजन। ठीक है, अगर ओजोन होता तो वो क्या हो जाता आपका ओ थ्री। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि zero point zero one M M कितने माइक्रोन के बराबर होता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, दस माइक्रोन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। ए मीटर का कार्य है विद्युत मापने में, वोल्ट मापने में, प्रतिरोध मापने में या ऊर्जा मापने में। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका option number A, option number A हो जाएगा, यानी कि विद्युत मापने में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एम एम एफ की इकाई डैश है। Option A volt, option B erg, option C ampere turn, option D coulomb. तो इस क्वेश्चन का जो आपका सही आंसर है वो हो जाएगा option number C, ampere turn. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोहिनीअट्टम नृत्य शैली मूल रूप से किस राज्य में विकसित हुई? Option A Tamil Nadu, option B Odisha, option C Kerala, option D Karnataka. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा आप option number C, option number C हो जाएगा, यानी कि केरल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ इस, कहाँ पर स्थित है? Option A Pune, option B Hyderabad, option C Sriharikota, option D Thiruvananthapuram. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका option number D, option number D हो जाएगा, यानी कि तिरुवनंतपुरम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय अर्थव्यवस्था को किस रूप में सबसे अच्छा परिभाषित किया जाता है? विकसित अर्थव्यवस्था, ग्रामीण अर्थव्यवस्था, विकासशील अर्थव्यवस्था, पिछड़ी अर्थव्यवस्था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, विकासशील अर्थव्यवस्था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? मुंबई, दिल्ली, चेन्नई, कोलकाता। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका option number A, option number A हो जाएगा, यानी कि मुंबई। भारतीय रिजर्व बैंक देश का केंद्रीय बैंक है जिसकी स्थापना एक अप्रैल 1935 को की गई थी। एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को इसका राष्ट्रीयकरण किया गया था। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विमिक्स निम्न में से किसका एक सम, किससे एक किससे संबंधित है? जैव प्रौद्योगिकी, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, उसके बाद मिसाइल प्रौद्योगिकी या संचार प्रौद्योगिकी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका option number D, option number D हो जाएगा, यानी कि संचार प्रौद्योगिकी। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चार मीनार निम्न में से किस शहर में स्थित है? Option A Mysore, option B Rajkot, option C Hyderabad, option D Lucknow. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा option number C, option number C हो जाएगा, यानी कि हैदराबाद। ठीक है, चार मीनार जो है वो उसका निर्माण जो है कुली कुतुब शाह ने पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में पूरा मतलब पूरा कराया था। ठीक है, तो इस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बेरी बेरी किसकी कमी के कारण होता है? Option A vitamin, vitamin B, vitamin C, vitamin D. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका option number B, option number B हो जाएगा, यानी बेरी बेरी विटामिन बी की कमी से होता है। ठीक है, विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल है, इसकी कमी से क्या होता है? रतौंधी होता है। उसके बाद विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड है और इसकी कमी से जो है मनुष्य में एस्कॉर्बिक रोग होता है। विटामिन डी का रासायनिक नाम जो है वो कैल्स कैल्सी मतलब कैल्सीफेरॉल, कैल्सीफेरॉल है और इसकी कमी से जो है बच्चे में रिकेट्स तथा वयस्कों में जो है वो ऑस्टियो मलेशिया नामक जो है रोग होती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पक्षी चुने जो पक्षी चुने जो कि साइबेरिया से भरतपुर प्रवास करता है। Option A Siberia crane, option B साइबेरियाई seal, option D flamingo, option D penguin. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।